Bigg Boss fame Punjabi actress और सिंगर शहनाज गिल ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि सिद्धार्थ, जिस पर वो अपनी जान वारने को तैयार थी, वो उन्हें इस तरह से छोड़कर चले जाएंगे। हाल ही में वो अपनी फिल्म हौसला रख के प्रमोशन में दिखाई दी, जहां उन्होंने सिद्धार्थ के निधन के बाद पहला इंटरव्यू दिया। इस दौरान उन्होंने प्यार और लगाव के बारे में बात की। शहनाज गिल, दिलजीत दोसांझ और सोनम बाजवा की फिल्म हौसला रख शुक्रवार को रिलीज हो रही है। तीनों इन दिनों अपने फिल्म के प्रमोशन में बिजी हैं। शहनाज अपने सबसे अच्छे दोस्त सिद्धार्थ शुक्ला के निधन के बाद से लाइट और कैमरा से दूर थी, लेकिन एक्टर के निधन के एक महीने बाद वो हाल ही में अपनी फिल्म के प्रमोशन में दिखी, लेकिन इस दौरान उनके चेहरे पर उदासी साफ दिखाई दे रही थी। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत में कहा कि जब हम किसी को प्यार करते हैं तो उसके साथ जो अटैचमेंट होता है, वो अटैचमेंट के हिसाब से मैंने वो रेशो निकाला। शहनाज के मुताबिक प्यार जो है, मतलब माँ का प्यार जो होता है वो माँ को ही पता है और माँ वाला प्यार फील कर सकती हूँ क्योंकि मेरी माँ मुझे कितना प्यार करती है। शहनाज अपने इस फिल्म में एक बच्चे की माँ के किरदार को निभाती हुई नजर आने वाली है। अपने किरदार को लेकर उन्होंने कहा कि फिल्म में उन्होंने 40% खुद को वही दिखाया है जो वो रियल लाइफ में है। सिद्धार्थ के निधन के बाद पहली बार शहनाज ने कुछ कहा है जो अब चर्चा का विषय बना हुआ है। इस फिल्म को लेकर sidnaaz के फैंस काफ़ी एक्साइटेड हैं। आपको बता दें कि सिद्धार्थ और शहनाज की मुलाकात बिग बॉस 13 में हुई थी और शहनाज ने कई बार सिद्धार्थ से शो के दौरान प्यार का इजहार किया था और शो खत्म होने के बाद भी दोनों को अक्सर साथ देखा जाता था।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.